स्वागत है सभी बच्चों का Sankalp Study hub में। मैं हूं अश्विनी श्रीवास्तव। जैसा कि आप जानते हैं, उत्तर प्रदेश पुलिस की चार शिफ्टों का पेपर हो चुका है और चारों शिफ्टों के पेपर होने के बाद एक घमासान युद्ध भी चल रहा है और उस युद्ध में जो जितना यूज कर पा रहा है बच्चों का, वो उतना यूज करने का प्रयास भी कर रहा है। इस पेपर के बाद बच्चों को क्या करना चाहिए, इसके लिए हम आपसे बात करना चाहेंगे। अभी क्या है कि पेपर देकर के आए, पेपर का होना क्या चाहिए था। जब भी हम कोई पेपर देकर के आते हैं तो सबसे पहली चीज़ ये है कि उस पेपर का सबसे पहला काम क्या है, विश्लेषण होना चाहिए। और एक सही विश्लेषण होना चाहिए कि हमने जो पेपर दिया है उस पेपर में क्या हम निकल सकते थे, क्या हम नहीं निकल सकते थे, कितना सही हुआ, कितना गलत हुआ, कहाँ कहाँ ऐसे प्रश्न हमसे आए जहाँ गलत नहीं होना चाहिए तो हमसे गलत हो गया है, क्या सुधारात्मक चीज़ें हम लगातार आगे करें ताकि जो समय बच रहा है इस समय में जो व्यक्ति इधर और उधर घूम रहे हैं उतने समय में हम उसको कवर करने का प्रयास करें। मान लेते हैं लड़ाई लगातार लड़ी जा रही है, हो सकता है सरकार उत्तर प्रदेश पुलिस के एग्ज़ाम को कैंसिल भी कर दे, तो कैंसिल करती है तब भी और नहीं कैंसिल करती है तब भी आपको क्या करना है ये आपको सोचना है। अगर आपको लग रहा है कि हम पहली बार जब अभी पेपर हुआ है, इस पेपर में हंड्रेड परसेंट हम अपनी तैयारी से सेटिस्फेक्शन है हमको, और हमने हंड्रेड परसेंट वो तैयारी की है, उस प्रकार से तैयारी करके की है कि हम आसानी के साथ परीक्षा निकाल सकते हैं, तो फिर कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आप स्वागत करिए, एग्ज़ाम का स्वागत करिए, जैसे दिल कहे वैसे स्वागत करिए। लेकिन अगर आपको ये लगता है कि माइनस काटने के बाद और आपके जो नंबर हैं वो क्वेश्चन 105 तक हैं तब तो ठीक है, लेकिन अगर माइनस काटने के बाद आपके नंबर 105 प्रश्न से, सॉरी 105 क्वेश्चन से कम आपके बन रहे हैं माइनस काटने के बाद, तो अभी आपके पास भैया समय है, अभी समय है कि आप एक काम करिए, अभी आप पुनर्विचार करिए अपनी तैयारी पर कि जो समय पुलिस के पेपर को 17 और 18 तारीख के पेपर बीता, 17 बीत गया, 18 बीत गया, 19 बीत गया, आज 20 बीत गया, लगभग बहत्तर घंटों के आसपास समय बीतने के लिए ही इन बहत्तर घंटों में हमने क्या किया? 24 घंटे आप लगाकर यही बैठोगे कि पेपर लीक होगा कि नहीं होगा। मान लेते हैं पेपर लीक भी हो गया है, पेपर लीक हो चुका है और सरकार री एग्ज़ाम करवा देगी, तो क्या सरकार के री एग्ज़ाम करवाने के बाद आप निकलेंगे? जो बच्चे पढ़ रहे हैं वही निकलेंगे। तो कृपया करके जोश में होश खोने का काम आप लोग ना करिए। अभी आप देखो इस बात के लिए कि हिंदी में जितने सारे प्रश्न थे, क्योंकि अगर सरकार ने एग्जाम करवा दिया है तो भी आप जान लीजिएगा जो पेपर का लेवल आएगा इस बार ना, वो पेपर का जो लेवल है भैया वो लगातार इस कंडीशन पे जाएगी, ठीक है।
तो ये ऐसी कंडीशन में आप ज़रा सोचो कि जो भी पेपर इस बार का रहा है, मैथ में किस टाइप की चीज़ें आई, रीजनिंग में किस टाइप की चीज़ें आई, कहाँ हमसे गलतियाँ हो गई हैं, उन गलतियों को समय रहते हम लोग सुधारने का काम करते हैं। और आप अपनी क्लासों पर, पढ़ाई पर फोकस करते रहिए, लड़ाई करते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बस इतना हो कि कल के डेट में अगर कोई किसी प्रकार की अपडेट आती है, कोई है ना, तो कम से कम यह कि आप अपने आप को सुरक्षित रख सकें कि ऐसा ना हो कम से कम दूसरे का घर बचाने के लिए जाएं और अपना घर लुट जाए। और ऐसा होगा, अभी पेपर देने के बाद जितने सारे बच्चे हैं उन बच्चों के अंदर से अभी अफसोस निकल रहा है। कुछ लोग इंटरेस्ट में भर गए हैं कि री एग्ज़ाम मिलेगा और री एग्ज़ाम मिलते ही हम 150 में एक सौ इक्यावन क्वेश्चन सही कर देंगे। ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। करिश्मा और नहीं होता यहाँ पर। यहाँ करिश्मा केवल और केवल पढ़ाई से होने वाला है। अगर आप पहले इस पेपर में सुरक्षित थे तब तो जान लीजिए कि आप इंजॉयमेंट करिए और आराम से खेलिए, भगवान करे री एग्जाम हम फिर से देते हैं, एक बार हम निकल रहे हैं। लेकिन आप इस एग्जाम में भी अगर आप निकलने की क्षमता में नहीं थे तो आप ये मान लीजिए कि री एग्जाम हो या ना हो, आप अपनी तैयारी को अभी स्टार्टिंग कर दीजिए, क्योंकि आगे चलकर कुछ लोगों का sscgd का पेपर है, कुछ अन्य पेपर है, क्योंकि आपके पास यही विकल्प है। सादगी से लड़ाई लड़िए और लगातार पढ़ने का काम करिए। हम पूरी तरीके से आपके साथ में हैं। जिस प्रकार की वीडियो जैसे आप चाहते हैं उसी तरीके से हम लगातार मार्गदर्शन आपका करते रहेंगे, जितनी क्षमता हमारे अंदर में है। और हम ये चाहेंगे कि जैसे पिछली पुलिस का जो पेपर बीता है, इस पुलिस के पेपर में जो जानकारियाँ लगातार आपको यहाँ से दी गई थी और उस जानकारियों पर लगभग 90% चीज़ें क्या हैं वो हम खरे उतर के आए। जो ये बताया गया था कि मानसिक अभिरुचि आएगी तो मानसिक अभिरुचि आई। ये बताया गया था कि हिंदी में कहाँ कहाँ आपको दिक्कतें हो सकती हैं, किस प्रकार के प्रश्न हैं, लगभग लगभग वही सब कुछ रहे। तो हम ये कह सकते हैं कि एक बार चीज़ें रहीं, दोबारा भी इसी रूप में हम साथ में खड़े रहेंगे। आप लोग हिम्मत मत हारने की बजाय आप लोग लगातार पढ़ाई पर अपने फोकस करिए और लौट आइए, क्योंकि आपके पास इसके अलावा कोई रास्ता वास्ता नहीं बचेगा भैया। क्योंकि सामान्य लोगों के लिए ना कोई कानून कुछ नहीं है, अपने आप क्षमतादार हैं, अपने आप आगे बढ़ेंगे, क्षमतावंता नहीं है तो आप आगे नहीं बढ़ सकते हो। अभी आप देख लीजिए इस बात के लिए कि हिंदी में कहाँ कहाँ कमजोरी आपके पास है, उसको दूर करिए। मैथ में देखिए अभी कौन सा पोर्शन आपके पास है, अभी इतना समय है, सारे के सारे बच्चे रुके हुए हैं, लेकिन कम से कम आप तो पढ़ाई पे फोकस करो। देखिए आप जिन बच्चों को आप पढ़ाई से पिछाड़ नहीं पाए उसी समय में आप आगे बढ़ जाएंगे। मैथ में कमी अपनी देखिए और लगातार अपने आप को पढ़ाई पर फोकस करिए। ईश्वर करें, मेरी भी शुभकामना आपके साथ में है कि अगर पेपर इस प्रकार के इतने बड़े लेवल पर लीक हुआ है तो सरकार इस पेपर को इस बार री एग्ज़ाम के लिए करे। लेकिन री एग्ज़ाम होता है तो आपका फ़ायदा हो तब तो ठीक है, लेकिन री एग्ज़ाम होता है और फिर वही चीज़ें हों कि आप निकल नहीं पाए तो फिर ये बहुत दुख वाली बात रहेगी। तो सारे बच्चों से इस बात के लिए निवेदन है कि कम से कम समय रहते हुए अपनी पढ़ाई पर ट्रैक पे आप लोग वापस आइए और लगातार क्लासों में अपनी उपस्थिति दीजिए। जैसे भी आप अपनी पढ़ाई को जिस रूप में भी चलते थे, चला रहे थे, उसी रूप में अपनी पढ़ाई को लगातार आगे बढ़ाइए। हम आपके साथ में हैं। दिन आपका शुभ हो। बहुत बहुत धन्यवाद।